हेलो स्टुडेंट्स, माइ नेम इज राहूल, आम ए टीचर, इस वीडियो में आपको NCRT किलास 8 साइंस का चैप्टर वन क्रॉप प्रोडक्शन एंड मैनेजमेंट के लिए डिफिकार्ट वर्ड मीनिंग बताऊंगा जो स्टुडेंट क्लास 8 में पढ़ रहे हैं और जो टीचर्स पढ़ाते हुए क्लास 8 साइंस और पैरेंट्स के लिए ये वीडियो बहुत अधिक हेल्प उल रहेगा इससे चैप्टर रेडिंग और चैप्टर कॉंडेस्टेंड करने में काफी हेल्प मिलेगी तो किर्पिया वीडियो को लाज तक जुरू देखेगा और जो कंडिडेट्स पीडियाप नोट्स मंगाना चाहते हैं वर्ड मिनिंग के और अन्ने कॉंप्टर एक्जाम्स के लिए वो मेरे वर्टसप ग्रूप को जोइन कर सकते हैं नंबर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और पीडियाप नोट्स मांगाने के लिए आप मुझे बार्टसप कर सकते हैं जो वर्ड मिनिंग है जब उन्हें इनकी नौलेज हो जाएगी तो चैप्टर को रिट करना और अंडरेस्टेंड करना इजी हो जाएगा और जो क्लास एट के स्टुडेंट्स हैं उनके लिए वीडियो बहुत अधीक बेनिफिसिल है यहाँ पे देखते हैं यह जो एन्सी आईटी क्लास एट साइन्स है चैप्टर वन क्रॉप प्रोड़क्शन एंड मैनेजमेंट डिफिकल्ट वाड मिनिंग पेज फाइब आई प्रोणा पैडी का मिन्स होता है धान का खेत सीडिलिंग का मिन्स होता है अंकोर ट्रांस्पलेंट का मतलब होता है दूसरी जगह लगाना मैन्यूली हस्त चालेंग से जो कहाम अपने आप करते हैं उसको मैन्यूली कहते हैं एप्रोप्रेट होता है उप्योत न्यूट्रें का मिन्स होता है सरना आप गटित हो जाना डंप का मिन्स होता है डालना पिट का मिन्स होता है गड़े बनाना आप पेसिक्स है जर्मिनेट का मिन्स होता है जो प्लेसिक्स में डिफिकर्ट वर्ड में नहीं है उसका वो बता रहा हूं मैं आपको जर्मिनेट का मिन्स होता है अ लेग्यूम बोलते हैं फलिया को, होडर का मींस होता है पसों का चारा, नॉड्यूल का मींस होता है घांट, यह NCRT क्लास 8 साइंस है, चैप्टर 1 क्रॉप प्रोडक्शन और मैनेजमेंट, इसके मैं डिफिकर्ट वर्ड मी नहीं बता रहा हूं, पेस 7 है, डंग का मींस होता है गोबर, लीद, रेसिड्यू का मींस होता है सेस या अवसिस्ट, यूमस का मींस होता है खाद, इन्हेंस का मींस होता है बढ़ाना, पोरस का मींस होता है चित्रित, मैक्रोब, रोगानू या सोस्म किटानू, टैक्सर का मींस होता है सर्चना, इरिगेशन का मींस होता है सिच स्प्रिंकंलर का मिन्स होता है पॉभवारेधार शिर्काव यंध्र अनिवन चाहि असंतल नौजल का मिनस होता है , १ोटी- इस्केप का मिनस होता है electrag जाना , token से करें लौिस कंचते हैं , वरती सुछ पैसिद clothes के बीट्स बल्स बल्सक्पित है , चैसे बल्स जो खेती करने वाले प्लांटे उनको रुखसान पहुचाती नको खर-पतवार भी बोलते हैं परपजली का मीन्स होता है जान बुजकर फाला करना हार्वेस्टिंग का मीन्स होता है फसल की कटाई ग्रेंड का मीन्स है फसल या अनाज बोल सकते हैं सिकल का मीन्स हसिया होता है वेजिटेटिव का मीन्स वारस्पतिक यह NCRT Class 8 Science Chapter 1 Crop Production and Management पेज 11 है चाप का मीन्स होता है चाप को बोलते हैं भूसा को stressing होता है the separation of grain or seeds from that husk the separation of grain or seeds from the husk जो अराज है उसको भूसे से अलग करते हैं उसको stressing बोलते हैं harvester होता है फसल काटने वाला stub होता है टुकडा या ठूट विनोई का मीन्स होता है फटकना इंसेक्ट होता है कीडा लदेन मतलब लदा हुआ जर्मिनेशन का मीन्स होता है अंकोरन पैस्ट होते है हानिकारक जीव पेस्ट वाल पे ग्रेनरी का मीन्स अंडबंडार बिन का मीन्स डिबबा तो इस वीडियो में मैंने आपको NCRT Class 8 की जो साइन्स की बुक है चैप्टर वन क्रॉप प्रोडक्शन एंज मेनेजमेंट इसके जो वर्ड मीनिंग है इनको पताके एक्स्प्रेंच किया है ताकि चैप्टर रीडिंग और चैप्टर कॉंडेस्ट करना इजी हो जाए किर्पिया चैनल को सब्स्राइब करके बैल आकन को बस्यों कर लिजेगा वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट जरू कीजेगा और जो कंडिडेट्स यह जो वर्ड मीनिंग है इनके पीडियेफ नोट्स मंगाना चाहते हैं वो मुझे वाट्साप कर सकते हैं नंबर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा जल्दी मैं NCRT की क्लास एट की जो साइंसेज के अन्य लैसन और NCRT की जियो अन्य बुक्स है उनके अन्य बुक्स के लिए भी वर्ड मीनिंग और चैप्टर को रीड करके भी बताऊँगा और उसका आप मीनिंग बताऊँगा ताकि स्टुडेंट, टीचर और पैरेंड्स के लिए चैप्टर रिडिंग और चैप्टर कॉंडेस्टेंट करना ही जी हो जै वीडियो देखने के लिए आपका भहत भहत धन्यवाद जैहिंद